इस वीडियो में टू एक्टिविटी लाई हूँ तो चलो पहली एक्टिविटी है हमारी की हम एक मैं आपको दिखाऊंगी कैसे ड्रॉ करते हैं यूनिकॉन तो हमें उसके लिए चाहिए बस जिसे कि आपको पता है हमारी एक पैंसल और इरेजर सबसे पहले हम एक यूनिकॉन ड्रॉ करने वाले हैं तो हम पहले सबसे पहले हम एक स्लैंटिंग लाइन लेंगे इदर फिर ये स्लैंटिंग लाइन होने के बाद हम इसको ऐसा कॉर्व देंगे तो इदर ऐसा कॉर्व देना है हमें फिर बाद में इदर ऐसा थोड़ा सा कॉर्व देना है इदर फिर बाद में इदर ऐसा फिर से पैंटिंग लेंडेने इस साइड से फिर हमें बनाने इसके बाल तो फिर हम पहले इसके यह जो है कुछ इस तरीके से इसके बाल बनाएंगे फिर इदर हम इयर निकालेंगे फिर बाद में इदर से कुछ ऐसा कॉव लेकर हम उसके बाल बनाएंगे अब हम इदर से एक दम छोटा इदर कॉव लेकर हम इदर यह जोइन करेंगे अभी इसका हॉन बनाना है हमें यानिकी सिंग तो हम इदर कुछ इस तरीके से इसका सिंग बनाएंगे फिर हमें बनाने है इसकी आख तो हम इसा थोड़ा सा हाफ सरकल लेंगे इदर और फिर इदर ऐसे आईले से उसके निकालेंगे फिर बाद में हमें इदर ऐसे कॉलरफूल कॉलर्स करने हैं तो हम इदर इससी लाइंज बनाएंगे इदर हम थ्रीकलर्स देंगे अभी इसकी नाक बनाएंगे हम तो इदर इससा कोव लेना है हमें और फिर हम इदर इससी छोटी सी इसकी नोज बनाएंगे बाद में हमें इसको कॉलर करना है तो मैं आपको जिस सजेशन है हमें यहां कॉलर्स लेने तो सबसे पहले मैं दूंगी डार्क ब्लू तो टॉप पर में डार्क ब्लू देने वाली हूँ फिर उसके बाद पोपल और फिर उसके बाद डुरेट मैं ऐसे कलर्स इस लिए दे रही हूँ क्योंकि यह थोड़े से कलर्स मिलते जूलते यूनिकॉन से और फिर बाद में मैं इदर फिर से डार्क ब्लू देने वाली हूँ बाद में इदर पोपल दूँगी फिर बाद में में दूँगी इदर रेड आप अपने मन चाहे कलर्स दे सकते हैं फिर बाद में में इदर दूँगी पिंक और नांक को भी हम हलका सब पिंक देंगे और ये हमारा क्यूट सा यूनिकॉन रेडी हुआ है ये हमारा क्यूट सा यूनिकॉन है तो अभी ये रेडी हो गया है अभी ये रेडी हो गया है तो आप देख सकते हो कि ये बहुत क्यूट से यूनिकॉन बनाए तो हम सेकेंड एक्टिविटी करें तो मैं आपको बताना चाहती हूँ वो सेकेंड एक्टिविटी करने से पहले कि आप इस तरह से उसको बुकमार्ग भी बना सकते हो और जैसे कि मैंने ये नोटबुक अपनी डेकोरेट की है उससे और ये मैंने इधर अपनी कमपस भी इससे ही डेकोरेट की है आपको दिख ज़गा ये कितना क्यूट है तो बाद में हम लग अभी सेकेंड एक्टिविटी कर रहेंगे अभी हम बनाने वाले हैं एक हाउस उसके लिए चाहिए आपको एक स्क्वेर पेपर तो सबसे पहले आपको ये जो ये दो कॉर्नर्स है वो फोल्ड करने एक दूसरे से जोडने फोल्ड करकर सेन स्टेप आपको दोरानी है उस साइड से ऐसे आपको फोल्ड करना है फिर बाद में ये साइट चापको ऐसे फोल्ड करना है और ये दोनों जो है ये इधर से इसे इधर लाइन पर ले आना है फोल्ड करकर इसे ले आना है फिर बाद में इसको ओपन करना है हमें और ये जो है इधर का हिस्सा खुला हिस्सा वो हम इधर से ये लाइन से इसे फोल्ड करेंगे तो ये इधर इसे जैसा बन जाएगा ये सेम स्टेप आपको ये दूसरे सेट से करनी है ऐसे गया है हमारा सुंदर सा हाउस तो हमें इसको थोड़े सा भी खिडकी निकालनी होगी और दर्वाजा भी निकालना होगा तो मैं जस्ट आपको दिखाती हूँ ये मैंने ओरेंज क्रेयोन लिया है तो मैं इधर उसका दर्वाजा निकालूंगी तो ये हमने इधर दर्वाजा बना लिया है तो हम इधर इसकी खिडकी बनाएंगे तो अभी इधर हमें चोट इसकी खिडकी बनाएंगे वैसे ही इधर हम लोग अभी खिडकी बनाएंगे इधर तो ये हो गया हमारा क्यूट सा सुन्दर सा हाउस आप ये घर पर ट्राइक कर सकते हो बहुत इजी है ये हाउस आपका क्यूट सा और इसको कुछ ज्यादा लगता भी नहीं है तो देड़ लाइक लाइक जोरू कोचा देना और सब्सक्राइब जोरू करना बाई